Good morning students. Last lecture में मैंने आपको एक चैप्टर की डिटेल समरी करवाई थी, आपको डिटेल ब्रीफ दिया था। चैप्टर का नेम था हमारा The Deep Water, वो चैप्टर जो विलियम डोगल्स ने लिखा है। आज हम उस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करेंगे। आई होप आप लोग को वो चैप्टर अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फिर भी मैं आपको उस चैप्टर की थोड़ी सी समरी दोबारा दे देती हूँ। वो चैप्टर एक बच्चे की ज़िंदगी के बारे में है, एक उस बच्चे की ज़िंदगी के एक ऐसे डर के बारे में है जो उस जब वह बहुत ज़्यादा छोटा था तब उसके माइंड में बैठा और किस तरीके से वो डर बढ़ा पहले और बाद में उस बच्चे ने उस डर से ओवरकम किया। और वो डर क्या था? द फियर ऑफ वाटर, पानी का डर। जब वो दो से तीन साल का बच्चा था तब उसके मन में बैठा। फिर जब वो दस ग्यारह साल का हुआ तब उसके साथ एक मिस हैपनिंग हुई, वो डर बढ़ा। उसके बाद उन्होंने डिसाइड किया कि वो अपने डर से ओवरकम करेंगे, इसलिए उन्होंने एक इंस्ट्रक्टर हायर किया। और इंस्ट्रक्टर हायर करने के बाद उन्होंने अच्छे से ट्रेनिंग ली और बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की। एट लास्ट उन्होंने अपना जो डर था उससे ओवरकम किया, अपने फियर को दूर भगाया। So let's discuss the question of that chapter. So आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the misadventure that William Dougal speak about? वो कौन से मिस एडवेंचर के बारे में बात कर रहे हैं विलियम डोगल्स? तो किस चीज़ को रेफ़र किया गया था स्टार्टिंग ऑफ चैप्टर में? तो आंसर क्या है? वो मिस एडवेंचर जिसके बारे में विलियम डोगल्स बात कर रहे हैं, तो वो मिस एडवेंचर कौन सा है? वो मिस एडवेंचर है Y M C A swimming pool. एक दिन दिन जब राइटर बहुत अकेले पूल के पास में बैठे हुए थे, वहाँ पे कोई भी नहीं था और वो वेट कर रहे थे कि कोई उनके वहाँ पे आए और वो उसके साथ वहाँ पे जाके स्विमिंग करें। बट सडनली क्या हुआ, एक बहुत ही बड़ा सा बच्चा वहाँ पे आया जिसकी बॉडी काफ़ी अच्छी थी। उसने उस विलियम डोगल्स को वहाँ से उठाया और एक डीप पूल में फेंक दिया। तो इस एडवेंचर के बारे में वो बात कर रहे हैं। हालांकि जब वो अंदर गिरे, जब उस बड़े बच्चे ने उन्हें गिराया दूसरे रूम में, दूसरे पूल में, तब उन्होंने बहुत ट्राई किया। जितना भी उन्होंने सीखा था कि मुझे किस तरीके से स्विमिंग करनी है, उन्होंने वो अपने सारे एफर्ट्स लगाए, फिर भी वो, वो उस पूल से बाहर नहीं आ पाए। एट लास्ट किसी और ने उन्हें पूल से बाहर निकाला। उस दिन जो उनके मन में डर बैठा था, उस एडवेंचर के बारे में, उस मिस एडवेंचर के बारे में विलियम डोगल्स बात कर रहे हैं। आई होप आपको फर्स्ट क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। Let's go on second question. What were the series of emotion and fear that Dougal experienced when he was thrown into the pool? What plan did he make to come to the surface? अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि कौन से इमोशंस ऑफ सीरीज़ की बात कर रहे हैं, कौन से डर, कौन सा डर और कौन से इमोशंस मिस्टर डोगल ने उस टाइम पे फेस किए थे जब किसी के द्वारा वो एक पूल में नीचे गिर गए थे, उन्हें गिरा दिया गया था। थ्रू आउट द प्रोसेस जब वो नीचे पूल में उन्हें गिराया गया, उन्होंने क्या-क्या प्रैक्टिसेस अडॉप्ट की जिससे वो बाहर निकल सकें और उस टाइम पे उनके मन में क्या डर चल रहा था और किस चीज़ से उनको दिक्कत हो रही थी और क्या-क्या वो प्लानिंग बना रहे थे। तो सबसे पहले क्या हुआ, ही वह वो डर गए, वो काफ़ी ज़्यादा डरे, लेकिन इतना नहीं, उन्हें ये था कि जो मैंने स्विमिंग में सीखा है, थोड़ी बहुत जो मुझे स्विमिंग आती है उससे मैं वापस सरफेस पे चला जाऊँगा। तो उन्होंने अपने मन में क्या किया, एक प्लान बनाया कि जैसे मैं नीचे बॉटम से, मतलब जैसे ही मैं अपने, आ, पूल के नीचे बॉटम से टच होऊँगा, वैसे ही मैं खुद की बॉडी को ऊपर की ओर क्या करूँगा, पुल करूँगा और मैं पहुँच जाऊँगा सरफेस पे। लेकिन जब उन्होंने जंप किया तो वहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं था, वो बॉटम पे थे और वो बॉटम पे ही रह गए, because उन्होंने अभी जो स्विमिंग सीखी थी उस टाइम तक वो कम डीप पूल में सीखी थी, लेकिन जिस पूल में उन्हें गिराया गया वो पूल काफ़ी ज़्यादा डीप था। ठीक है, उसके बाद उन्होंने क्या किया, उनको काफ़ी ज़्यादा पैनिक होने लगा, वो काफ़ी ज़्यादा डर गए, उनको काफ़ी ज़्यादा सफोकेटिंग होने लगी। ही ट्राइड, उन्होंने उसके बाद बहुत ज़्यादा ट्राई किया कि वो रोएं या वो चिल्लाएँ ताकि कोई सुन ले, लेकिन पानी, you know very well कि पानी से आवाज़ बाहर नहीं निकल पाती है। तो जो पूरा का पूरा टेरर, पूरा का पूरा डर था, उन्होंने, अ, डर ने उन्हें सीज कर लिया, उन्हें फ्रीज कर दिया। वो इस तरीके से फ्रीज हुए कि वो उन्हें बहुत बहुत साल लग गए उस डर से ओवरकम करने के लिए। एट लास्ट उन्होंने डिसाइड किया कि शायद अब मैं यहीं पे रहूँगा, मेरी लाइफ अब यहीं पे ख़त्म है। तो उन्होंने पैनिक होना बंद किया क्योंकि उनकी बॉडी पूरी सीज हो चुकी थी, काम करना बंद कर चुकी थी। तो उन्होंने क्या किया, खुद को पूल से सेव करने के सारे एफर्ट्स बंद कर दिए। तो ये था सेकंड क्वेश्चन जिसमें हमने बताया कि कौन-कौन से इमोशंस और कौन-कौन से डर, अ, डोगल ने एक्सपीरियंस किए throughout the pool journey जब वो पूल में गिराए गए। ओके, सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, how did this experience affect him. वो एक्सपीरियंस को किस तरीके से विलियम डोगल ने अफेक्ट किया। वो जो एक्सपीरियंस था बहुत ही ज़्यादा वर्स्ट रहा उनके लिए, क्योंकि उसके बाद उन्हें इस फियर से ओवरकम करने में बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा टाइम लगा। जब भी वो पानी के पास जाते तो पानी से कुछ मीटर दूर ही उनकी बॉडी सीज हो जाती, मतलब फ्रीज हो जाती। वो काफ़ी ज़्यादा वीक फील करने लगे थे, वो ट्रबल कर रहे थे, वो अपने इमोशंस ना किसी को बता पा रहे थे, ना वो ढंग से कुछ खा पा रहे थे। तो बहुत ही ज़्यादा टेरिबल फियर उनके मन में रहा और काफ़ी लंबे टाइम तक वो दोबारा पूल में वापस नहीं गए और उस पूल में तो उसके बाद वो कभी वापस नहीं गए।
So our next question is why was Douglas determined to get over his fear of water? Next question हमारा ये है कि आफ्टर अ सम ईयर्स, काफ़ी टाइम बाद, कुछ सालों बाद क्यों डोगल ने डिसाइड किया कि मुझे अपने फियर से ओवरकम करना है? उसका रीज़न क्या था? जब भी वो अपने फ्रेंड्स के साथ या वो सोलो ट्रिप पे बाहर जाते तो वो दूसरों को फिशिंग करते हुए, बोटिंग करते हुए, स्विमिंग करते हुए देखते, लेकिन वो ऐसी एक्टिविटी करना चाहते करना चाहते भी थे तो वो कर नहीं पाते, उनकी बॉडी जो थी सीज हो जाती थी। इसीलिए उन्होंने डिसाइड किया कि वो अपने डर को दूर भगाएंगे और जितने भी एक्टिविटीज़ वो नहीं कर पाते हैं वो सारी एक्टिविटीज़ को वो एंजॉय करेंगे। So our next question is how did the instructor build a swimmer out of Douglas? अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि जो लास्ट में मिस्टर डोगल ने एक इंस्ट्रक्टर हायर किया था, उसने किस तरीके से डोगल को स्विमिंग सिखाई? सो आंसर क्या है, जब डोगल ने एक इंस्ट्रक्टर हायर किया, वो इंस्ट्रक्टर काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड मैन थे और उन्हें पता था कि कौन से स्टूडेंट को किस तरीके से ट्रेन किया जाता है। तब उन्होंने क्या किया, बहुत ही पेशेंस से और बहुत ही अपने एक्सपीरियंस का यूज़ करके उन्होंने डोगल को स्विमिंग सिखाई। सबसे पहले उन्होंने क्या किया, एक बेल्ट उनकी कमर पे लगाई ताकि अगर उन्हें बिल्कुल पानी में जाते टाइम डर लगे या वो डूबने लगें तो ताकि वो उन्हें बाहर खींच सकें। उन्हें बेल्ट से बांधा पुले की हेल्प से। उसके बाद उन्होंने क्या किया, ओवरहेड केबल, केबल का यूज़ करके उनके सर के सबसे एक केबल निकाल के इंस्ट्रक्टर ने रोप के एंड से उन्हें फिक्स्ड किया ताकि जैसे ही राइटर पानी में जाएं, अगर वो बाहर आना चाहें तो उन्हें बाहर निकाला जा सके। और काफ़ी लंबे टाइम तक इस चीज़ की उन्होंने प्रैक्टिस कराई। जब धीरे-धीरे वो सीख गए पानी में जाना आना, फिर उन्होंने उन्हें ब्रीथ करनी सिखाई, किस तरीके से आपने पानी में अपनी जो ऑक्सीजन है उसे इनहेल करना है और एक्सहेल करना है। उस चीज़ की प्रैक्टिस उन्होंने काफ़ी टाइम तक की। उसके बाद उन्होंने लेग्स की प्रैक्टिस कराई कि किस तरीके से आपने किक करना है लेग्स का पानी में जाके। एट लास्ट उन्होंने जब उन्हें पूरे तरीके से स्विमिंग सिखा दी, तब उन्होंने कहा now you can swim, अब तुम स्विम कर सकते हो, डाइव कर सकते हो। और उसके बाद जो राइटर थे हमारे वो टोटली एबल हो गए, अ, स्विमिंग करने के लिए। फिर भी उनके मन में जो डर था इस उसके लिए उन्होंने काफ़ी सारे पूल विज़िट किए थे ताकि वो हर जगह से अपना डर जो है निकाल दें। Okay, so our next question is How did Dogal overcome his fear of water? Same question repeat हुआ है, जस्ट क्वेश्चन की सेंस चेंज की गई है। कैसे डोगल ने अपना जो फियर था वो बाहर निकाला? तो डोगल ने सबसे पहले तो अपने माइंड में ये चीज़ डिसाइड की कि अब उसे इस डर के साथ और नहीं जीना है। उसके बाद उन्होंने एक इंस्ट्रक्टर हायर किया। इंस्ट्रक्टर हायर करने के बाद वो जो इंस्ट्रक्टर थे वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड मैन थे। तो उन्होंने क्या किया, इंस्ट्रक्टर ने काफ़ी पेशेंटली काम लिया, स्टेप बाय स्टेप उन्हें स्विमिंग सिखाई। सबसे पहले उन्हें बेल्ट और रोप के थ्रू पानी में जस्ट जाना, पानी के पास आने वाला, जिससे उनकी बॉडी सीज हो जाती थी, वो वाली एक्सरसाइज उन्हें करवाई। आफ्टर that oxygen को इनहेल और एक्सहेल करना, उसके बाद पानी से ओवरकम करना, पानी में किकिंग करना, ऐसे स्टेप बाय स्टेप करके उन्होंने अच्छे से एक्सरसाइज की और डोगल ने अपने फियर को, वाटर के फियर को ओवरकम किया। क्लियर? सो हम बाकी के क्वेश्चन नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आप प्लीज़ ये क्वेश्चन अच्छे से रीड कीजिएगा, फिर भी आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ मुझसे पूछ लीजिएगा। Okay, thank you.